तो जी हाँ हम पहुँच चुके हैं इंडिया मयनमार फ्रेंडशिप ब्रिज पर और चस्ट हमारी एंट्री होने वाली है मयनमार के अंदर तो आज हम हो गए हैं लखपती वो भी 12,000 रुपे में कल्चर डिफरेंट होगा लैंड्सकेप डिफरेंट होंगी और नजारे डिफरेंट होंगे चलिए शुरू करते हैं मयनमार चैप्टल सागर भाई आज फ्लाइ बैक कर रहे हैं अपने स्टे लिगोडी के लिए और देखें किसने जॉइन किया है तीपक भाई है गाइस हाव यू और फाइनली इस गुड तो बीबैक ओन दी ओडिसी इनिंफाल आफर दिस मैनमार लाओ चैंबोडिया विएतना मलेशिया थाइलेंड सिंगपोर एंश्री लंका एंड मुझे दीपक भाई बहुत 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 पासंद है बहुत अच्छा काम करते हैं सो बहुत इंस्पाइर करते हैं लोगों को बस ऐसी आप करते रहो और जहां तक कि एक्स्ट्रीम एडवेंजर की बात है कल आप ऐसी रोड में आया हो तो देखी चुदे हुए आपको कल के रोड बहुत ही जादा खराब थे मतला बहुत जादा स्लिपरी थे गड़े थे रो देंगे यह वाली और इस पर इन्होंने बैठा रखा है एक मिस्टर ग्रीन जिसको की बोलते हैं हल्क इसको हल्के में मतलेना हल्के में मतलेना लेट्स मूँग जै मतादी तो जी हाँ आज के सफर की शुरुवात हो चुकी है जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज मैं एंटर कर जाओंगा मयन्मार में और बाकी सुनील भाई और सनी भाई आगे बढ़ेंगे सिंगापूर लाओस वियतनाम जितनी भी साउथ एशियन कंट्रीज है सारी क सारी करेंगे वह तो पैट्रोल पंप आगया है पैट्रोल फिल करा लेते हैं सिर्फ दो बास दिखा रहा है एक्चली यहां से मोरे बॉर्डर है 109 किलोमीटर और फिर हमें जाना है काले तो टोटल जो डिस्टेंस होने वाला है वह होगा 200 किलोमेटर के आस-पास एलो डाल दू फुलक ओ शिट कितना रुपए हैं आपे 70 74 वह भी टलना है नहीं नहीं तीन है बर्या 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 अरे बापरे सारा भी खेर दिया तो भाई साब मनीपूर के रोड्स पर ट्राफिक काफी जादा देखने को मिल रहा है दोनों तरफ हाँ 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 हो देखिए वढंदा उडाटे हुए जा रहा है ऐसे तो हम भी उडाटे हुए जा सकते हैं ऐसा कुछ नहीं है बहुत वड़ाया है हमने अब लग रही है ठंडी ठंडी हवा और शुरू हो चुकी है चड़ाई पहाड़ों की क्या नजारे यार पूरा कीचडियों रखा है कोई छोटा सा गाउं आया है नाम तो खेर पड़नी पाऊंगा मैं तो ऊपर से में खाल से यहां तो लगेगा भीया टाइम को हो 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 देखो उपर से पथर किर रहे हैं कि मोरे कितना है यहां से है सिक्सी है ओ तो अभी भी यहां से पचास साथ किलोमीटर है और पूरा का पूरा जो रास्ता है वो पहाड़ी है और यहां पर हो रखी है से लैंडस्लाइड एक्चली वर्क कर रहे है उपर से तो पहाड़ पूरा ही नीचे गिर दिया है इन्होंने वह देखिए उपर एक और जेसी भी लगी हुई है कि एक फ्यू मिनिट्स लेटर तो रोड कर दिया है क्लियर इन्होंने में चाल से उदर से गाड़िया आ रही है वह बोल रहे जाने के लिए तो चलिए रोड खुल गया है निकलते हैं आगे की तरफ मेरी कौन सी भाइक थी यह वाली एक्चिली पहले ग्रीन वाली चला रहा था तो बार बार उसी पर ध्यान जाता है यहां से आ रहे थे पत्थर उपर से जबा तब यह वाले सारे और एक दो तो ऐसे थे जो बहुत ह चलो जी निकल तो गये है अल्टीमेट है यार अल्टीमेट प्लेस है और यहां पर हलकी हलकी ठंड लग रही है मुझे एक्चली हाइट पर है तो थंदा थंदा कूल कूल मौसम और रखा इस टाइम और जैसे ही हम एंटर करेंगे मोरे तो वहां पर होगी जबरदस वाली ग तो टेनू टेंगू पाल जिस थिक है यह टेंगू पाल जगा का नाम टेंगू पाल वाह क्या नाम है अ अ अ अ अ अ अ तो यह टूटा फूटा सा ब्रीज पड़ा बीच में मोरे के रास्ते में कि वेट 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 हमें निकलने तो वहिया पहले हां जी हां जी तो मोरे यहां से चार किलोमेटर रह गया है धूब बहुत तेज हो गई है यार और इतनी गर्मी लग रही है ना हालत खराब हो रही अब तो वेलकम टू मोरे यहां पर भी बोर्ड है गोवर्मेंट ऑफ मनिपुर तो काफी सारे फॉरेंटर्स को देखा है मैंने यहां से क्रॉस होते हुए एक्चली दो बार मैं यहां पर आ चुका हूं तो बड़ी दिली तमन्ना थी यार कभी इस बॉर्डर को क्रॉस किया जाएगा और आज वह पूरी होने जा रही है कि चलो जी तो यह है मोरे का टाउन विलेज कह सकते हैं टाउन कह सकते हैं जो भी है चाओ इस प्रेट इस प्रेट इस प्रेट सब्सक्त का शुचार जरी देयोँ न्यम्ना को यहां देफर इस बासे का सब्सक्ता कि पदा नहीं इधर किसले जा रहे हैं बागी बॉर्डर उस साइड से हैं तो जी यह है मैंनमार फ्रेंग्शिप केट लेकिन यहां से एंट्री नहीं है मुझे मालू मैं वैसे तो यह शायर कुछ फोटोस वगड़ा के लिए आये हूं डोट लोग वहीं से मैं बोलतो रहूं मोल लो मोल लो उल्टा मोल लो तो यहां से जाना है इस साइड बता रहे हैं इमिग्रेशन ओफिस इमिग्रेशन ओफिस बोट देख रहा हैं तो हम पहुंच चुके हैं इंडिया मैनमार फ्रेंट्षी ब्रिज पर और जस्ट हमारी एंट्री होने वाली है मैंदमार के अंधर तो शचाइट हैं मैं वह एक्साइटिड हूं यहां पर जो द्यान में रखने वाली बात है जो मैंने सुना है पता चल अगर आप इस तरफ से आने मियानमार की तरफ तो आपको वो सामने बोड दिखता है, बहुत इंपोर्डन्ट है एक बार आपको बोड दिखाते है वेल्कम तुद रीपब्लिक ऑफ इंडिया पॉलो इंडियन लॉज और अगर आप जाओगे तो इसमें लिखा हुआ है पास जाके बोड़ के सुनिल भाई भी पहली आ रहे हैं यस पहली बार मैं बड़ा एक्साइटिट में जाए हुआ है एसा निए कि में पहली बार किसी दूसरी कंट्री में जा रहा हूं बट ऐसे बॉर्डर क्रॉस करके पहली बार इंडिया से और तो की पेपर वर्क है यह है वो है प्लस यहां के रूल्स डिफरेंट हैं जैसे आप बताया कि राइट साइड में चलना है तो अपने दिमाग को रिवायर करना एक काफी तफ काम है तो इसका में ध्यान रखना पड़ेगा कि हम लेफ्ट में न जाएं बार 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 पहले इमिग्रेशन ओफिस जाते हैं सौल डन पेपरवर्क हो गया पूरा करीबन दो से ठाइगंटे लग गया हमें आपर चलिए अब होगी ऑफिशियल एंट्री मयनमार में और यह था इमिग्रेशन ओफिस इंडिया का इंडिया मयनमार बॉडर पर जहां पर की पासपोर्ट वगरारा जितने भी डाकुमेंट होते हैं सब कुछ चेक होता है स्टैंप लगती है अब फिर दुबारा हमें बॉडर मतलब की जो फ्रैंट्शिप ब्रिज है वहां पर दिखाने पड़ेंगे और मैनमार के लिए आपको एक गाइड और एक स्कॉर्ट की जूरुत होती है कार की तो वह अल्रेडी प्लैंड ह है सब कुछ लिए रखा है हमने चले चलो कर दो कर दो कर दो कि अंदर आ चुके हैं और जो हमारे परमिट्स हैं फिर दुबारा यहां पर चेक हुए एक फोटोग्राफ की चाहिनोंने हमारा तो काफी लंबा प्रोसीजर है तो जब भी आईएगा टाइम लेके आईएगा सुबह जल्दी निकलिए ज्यादा बेटर है रोट टू टैमू कालियमों कालेमा टैमू की लोकल मार्किट तो जी यहां पर करेंसी एक्स्चेंज होगी हमारी तो जो भी चाहिए होगा वो इनकी करेंसी में खरीदना पड़ेगा आओ ठकर आओ करेंसी एक्स्चेंज कराओ 243,600 तो आज हम हो गए हैं लगपती वह भी 12,000 रुपे में यह है 2,40 कितना था 43,600 ख्यात बर्मीज करेंसी तो भाई यह देखो कितने सारे नोट आए हैं वह भी सिर्फ 12,000 देने में हैं चलो जी लगपती हो गया में यह भी बताओ ना हां बोलो तो वी पेड 5,000 रुपीज फ़र मोबाइल रिचार्ज ओ तो जी हां और पांच हजार रुपे हमने दिये सिर्फ मोबाइल रिचार्ज के लिए है आई कोड तो जी हां टैमू से हमने करेंसी चेंज करवाई और यह लेफ्ट हैं पर देख सकते हैं यहां का फायर ब्रिगेट स्टेशन है और हमें मुड़ना है लेफ्ट बहुत ध्यान से चला रहा हूं है एक्चली यहां पर है राइट हैं ड्राइव वाव मैन वी आर नाव एंटर इन मैंनमा ओफिशियली यह तो यह मेरा पहला मौका है जब वो जो चो रहा पड़ा था फायर ब्रिगेड वाला वहां से आगे निकलाओं गजब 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 अरे वा टोपी देखो डिफरेंट है ना कल्चर डिफरेंट होगा लैं चलिए शुरू करते हैं मैनमार चैप्टर है जब गजब करते हैं मात्याओं हैं बोफे हर इसे एंब – बऑ़ gauge unit यहां दो फोटोग्राफ बहुत जबर्दस आता लेकिन क्या करें निकलना है तो निकलना है तो बिल्कुल भी नहीं सकते और पहुचना है काले काले अभी भी यहां से है 110-120 के आसपास है तो हो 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 हाई सीरियसली क्या कलर आ रखा है तो जी हां मैंनमार में बहुत ही जबर्दस्त और खुबसूरत एंट्री हुई है यह देखिए हाई जो आसमान है मतलब यार क्या कहड़ा रहा है पहुच गए कहां काले हाई हाँ टाइम का देखना पड़ेगा यार कितना हो गया टाइम मेरे ख्याल से और होटल का नाम है जी वी एच होटल काले में काले में है और यह बहुत ही इंपोर्टन चीज है जो कि मैं अपने समान से निकाल के लाया हूं कि हाँ फाइनली इंडिया में अभी हो रहे हैं पॉने नो कि अभी हो देखो क्या उड़ाते हों जा रहे हैं सनी भाई कर रहे हैं कर रहे हैं झाल झाल